Hello everybody, welcome to Mystic World 1111। ये आप लोगों की quick energy update है और हम देखेंगे कि आपके पर्सन आपके लिए आज कैसा फील कर रहे हैं। सो ये सारे स्टार साइंस की रीडिंग होती है और ये एक शॉर्ट रीडिंग है। So let's start. आपके पर्सन की करंट फीलिंग्स क्या हैं आपके लिए? सो, पहला कार्ड है हमारे पास eight of swords, nine of pentacles, <clears throat> फिर है हमारे पास queen of swords, page of pentacles, five of pentacles. दो कार्ड्स आ गए हमारे पास है द हर्मिट, डेथ और फिर है टेन ऑफ वॉन्ड्स। ओके, बहुत ज़्यादा हैवी एनर्जी है। आप लोग डेफिनेटली सेपरेशन में हैं, लेस टू नो कॉन्टैक्ट है कुछ लोगों का। सो अगर ये आपकी सिचुएशन नहीं है तो फिर ये रीडिंग आपकी नहीं होगी। बट मुझे बहुत ज़्यादा सैडनेस, बहुत ज़्यादा अकेलापन, लोनलीनेस नज़र आ रही है। आपके पर्सन रीच आउट करना चाहते हैं, आपकी तरफ आना चाहते हैं। फिर हमारे पास बॉटम ऑफ द डेक पर है पेज ऑफ कप्स। सो दो पेजेस हैं हमारे पास। सो I feel कि यहाँ पर प्रॉब्लम एक था आपके पर्सन के लेवल अप होने का। आप हमेशा से चाहते थे कि वो लेवल अप हों, आप लोगों का कनेक्शन आगे बढ़े और थोड़ी सी उनकी एनर्जी इमेच्योर रही है और शायद आपने हेल्दी बाउंड्री सेट की है इस कनेक्शन में। वो आपको दूर दूर से एडमायर कर रहे हैं, वो देख रहे हैं कि आप एक बहुत अबंडेंट इंसान हैं, आपकी बाउंड्रीज़ बड़ी ज़बरदस्त हैं, आप एक स्ट्रेट फॉरवर्ड इंसान हैं, डायरेक्ट इंसान हैं, आपकी इंटेंशंस क्लियर हैं, आप कोई नॉनसेंस बर्दाश्त करने वाले इंसान नहीं हैं। आपके पर्सन को ये रियलाइज़ हो रहा है कि उन्होंने अगर आपके साथ रहना है तो उन्हें लेवल अप होना पड़ेगा, उन्हें ये इमेच्योर एनर्जी ख़त्म करनी होगी। उन्हें बहुत मेजर मेजर रियलाइजेशंस हो रही हैं इस वक्त। काफ़ी स्टक महसूस कर रहे हैं, रियलाइज़ उन्होंने किए हैं अपने पैटर्न्स, अपनी आदतें, हर चीज़, you know, but वो ये सोचते हैं कि जैसे वो बंधे हुए हैं, वो मजबूर भी हैं। आपके पर्सन की कुछ मजबूरियां भी नज़र आ रही हैं और कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ भी हैं, कुछ चीज़ें अननेसेसरी हैं जो उन्होंने अपने कंधों पर उठाई हुई हैं, जिनका बोझ आ, लेने की उन्हें ज़रूरत नहीं थी। मे बी आपने समझाया भी हो उन्हें बहुत सी चीज़ों में, लेकिन वो नहीं समझे। बट अब चूँकि आप लोग साथ नहीं हैं तो उन्हें बहुत ज़्यादा रियलाइज़ हो रही हैं अपनी मिस्टेक्स। आपके पर्सन मेजर ट्रांसफॉर्मेशन से गुजर रहे हैं, आप भी। ये कनेक्शन बहुत ज़्यादा ट्रांसफॉर्म हो रहा है। आप लोग अपनी अपनी ज़िंदगी में बहुत कुछ लर्न कर रहे हैं। आपकी एनर्जी आपके पर्सन की निस्बत बहुत ज़्यादा मैच्योर है। सो I feel कि वो आपसे अपोलोजाइज़ करना चाहते हैं। मेजरली मुझे ये महसूस हो रहा है कि उनका उनके जहन में ये चल रहा है कि एटलीस्ट उन्हें आपसे माफ़ी मांगनी चाहिए, एटलीस्ट उन्हें पीस बनाना चाहिए, पीस ऑफ़र करना चाहिए आपको। ये कोई छोटी ऑफ़र होगी जो आपकी तरफ आ रही है आपके पर्सन की तरफ से। मे बी आप बहुत ज़्यादा खुश ना हों उनके सिर्फ सॉरी करने से, बिकॉज़ आप अब इंतज़ार कर रहे हैं एक्शन का, आप अब इंतज़ार कर रहे हैं कि वो लेवल अप होते हैं या नहीं। आप उनके वर्ड्स पर नहीं जा रहे, अब आप एक्शन देखना चाहते हैं कि उनका एक्शन क्या होता है आपके लिए। सो आई फील कि आप लोग लेस के लिए सेटल डाउन नहीं होना चाहते हैं। कुछ लोगों ने तो मूव ऑन कर लिया है, बट अगर अभी भी आप उनका इंतज़ार कर रहे हैं तो आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि वो आपसे अपोलोजाइज़ करेंगे। यस, कुछ पैटर्न्स हैं आपके पर्सन के, कुछ चीज़ें हैं जिनसे वो बाउंड हैं, उनको ऐसा लगता है कुछ चीज़ों में। अ, थोड़े स्टबन भी हैं, बट आई फील कि उनको ऐसा महसूस होता है कि उनकी कुछ मजबूरियां हैं, कुछ चीज़ें हैं जिनमें वो काफ़ी ज़्यादा ख़ुद को बंधा हुआ, स्टक, बाउंड महसूस करते हैं और इस वजह से शायद वो आपके लिए कोई एक्शन नहीं ले पाए, कुछ कर नहीं पाए, you know. बट उन्हें बहुत ज़्यादा अकेलापन महसूस हो रहा है इस प्रेजेंट टाइम में। वो लोनली हैं, वो खुश नहीं हैं, कोई हैप्पी टाइम्स नहीं स-, गुजार रहे हैं, पार्टी नहीं कर रहे, फ़न नहीं कर रहे हैं, काफ़ी सैड नज़र आ रहे हैं आपके पर्सन और काफ़ी हैवीली सोच रहे हैं आपके बारे में, काफ़ी हैवी है, हैवी एनर्जी है। सो दे रियली फील कि उन्हें आपसे अपोलोजाइज़ करना चाहिए, वो अपोलोजाइज़ करना चाहते हैं आपसे। स्टक हैं, मे बी थर्ड पार्टी है आप लोगों की सिचुएशन में, बट मूवमेंट नज़र आ रही है, पॉजिटिव मूवमेंट आप लोगों के कनेक्शन में। अगर आप मैनिफेस्ट करना चाह रहे हैं उनकी तरफ से कोई एक्शन मूवमेंट वो होने वाली है, बट स्टिल आई फील कि आपके पर्सन अभी आ, बहुत ज़्यादा लेवल अप नहीं हो रहे हैं बिकॉज दे फील के उनके कुछ रीजंस हैं और वो बड़े जेन्युइन रीजंस हैं और आपसे उनको थोड़ी सी अंडरस्टैंडिंग चाहिए है और आपको भी उन्हें थोड़ा सा टाइम देना होगा। वो ये सोच रहे हैं, वो चाहते हैं कि आप उनके साथ थोड़े से जेंटल रहें और उन्हें प्रेशराइज़ ना करें। वो जानते हैं कि उनसे मिस्टेक्स हुई हैं बट स्टिल दे वांट कि आप थोड़ा सा टाइम उन्हें और दें। सो ये आपकी quick energy update थी। कुछ भी आपसे रेजोनेट किया मुझे आपने ज़रूर बताना है कमेंट सेक्शन में। I will see you in my next video. Till then, love you lots, bye bye.